बिस्मिल्लारमान रहीम, वालकम टू दो वीडियो सेशन केंट पॉब्लिशर्स सबसे पहले प्यारे बच्छों आप के पास जेनरल साइंस की बुक होनी चाहिए सेकंड तिंग इस समर पैक, बिकॉज नावएडेंस आप लोग के पास समर पैक भी हो तो ज्यादा अच्छा है, बहुत अच्छा है और तिसरी चीज है, प्यारे बच्छों, रिस्वार्स पैक, यह रिस्वार्स पैक जो है, इस इस फ़र टीचर्स लेकिन आज कल आप लोग गरों पे हैं, तो आपके वालिद, आपके पैरेंट, आपके बहन भाई, कोई भी इसको डाउनलोड कर सकता है, फ्रम दे वेब हो, कि इन्शालला जब आप लोग इसको तवज्ज़ से सुनोगे इस लेक्छर को, तो इससे आपको कॉंसेप्ट आपका बन जाएगा, और आने वाली जितने भी टॉपिक्स हैं, उन सब को समझने के लिए इस टॉपिक को समझना बहुत जरूरी है, माईडिये स्टूडें नमबर त्री पेटल्स, और उसके बाद है स्टेमन और उसके बाद एक बड़ा पार्ट है, उसके अंदर पिर और चोटे पार्ट होंगे, उसको हम कहते हैं कारपल या पिस्टिल्स, सो मैं इस पिक्चर को बड़ा करके आपके सामने रख रहा हूँ, मुझे यकीन है कि आप पार्ट हीर यह स्टूडिंट्स, आप लोगों ने जो इसकी नीचे से जो स्टेम आपको नज़राथी है, फ़लावर की नीचे, इसकο कहते है ये green color का होता है और इसको कहते है पैडिसन इसका काम यहीं तक होता है कि जब ये flower बन जाए तो इसको निचे ज़े सपोर्ट दिया हुआ है इसके उपर जो एक part आपको green color में नजर आता है ये normally बहुत सख्त leaves होती है पार्ट होता है और ये क्या करता है जब ये flower open नहीं हुआ था तो इस in sepals ने इस पूरे के पूरे प्लांट पूरे के पूरे flower को मजबूती से पकड़ा था जब वो जैसे खुल गया तो ये क्या हो गए यानि ये पहले ऐसे था इसने मजबूती से इसको पकड़ा था जब ये खुल गया तो इसे ये दूसरे पार्ट निकल गए जो के colored पार्ट है और इन leaves को क्या कहते है इनको petals कहते है यानि इन sepals ने ना सिरफ इन petals को बलके इसक नारी की सारी चीजओं को किसने cover-up क्या हुआ था अए तो पहले का नाम होगया fय चीए और दूसरे का नाम होगया sepal तो मेरे पियारे इस ओप ने address को भी देखा और आपने सेपल को सका क्या का नहींदेख और सेपल का क्या क्या काम है वह वह भी आपनी देखा अभी आते हैं जो color part है यानि जिस part को सेपल्स ने पकड़े रखा था flower के open होने तक इसको हम क्या कहते हैं इसको हम कहते हैं सेपल्स और ये हमेशा colorful होते हैं मेरे बियरे बच्चों और मुखतलिफ colors के होते हैं देखें आप लोगों ने sunflower plant पढ़ा था sunflower में आप लोगों ने इसको yellow color में देखा था इसको यहां पे आपको pink color में नज़र आ रहा है मुखतलिफ flowers में रोज में आपको red भी नज़र आते हैं उसमें आपको pink color के भी नज़र आते हैं मुखतलिफ colors होते हैं यानि these are very colorful leaves बलके मैं आपको यह कहूँ के plant की खुबसूरती होती है इन colors की वज़ा से और इसके बाद जो तीसरा part है मेरे प्यारे बच्चो इसमें आपको बारीक बारीक hair like चीज़े नज़र आती हैं जिनके सर पे yellow color का एक चीज़ होती है जो गोल किसम की चीज़ होती है इसको हम कहते है collectively stemon कहते है यानि इसका जो नीचे वाला part है यह filament और उपर जो अबरी हुई चीज़ आपको नज़र आ रही है यह enter और इन दोनों को मिल के क्या कहते है stemon कहते है यानि पहला part आपका हो गया पेडिसल दुसरा हो गया सेपल तीसरा हो गया पेटल्स और चोता हो गया आपका stemon याद रखें मेरे प्यारे बच्चों जिस पार्ट में और पार्ट आते हैं वो भी याद रखें यानि पेडिसल भी अकेले था और सेपल भी अकेले था जब के स्टेमन में दो और पाट आ गए जिसमें से नीचे वाले हेर लाइक स्ट्रक्चर जो है इसको हम क्या कहते हैं फिलमेंट कहते हैं और इसकी जो अबरी वी चीज़ है जो के रिप्रोडक्शन में हिसा लेंगी यह आगे एक और लफज आएगा पॉलिनेशन उसमें हिसा लेगी वो क्या है वो एंतर है कमिंग अंदर राइट हैंसाइड माई यह स्टूडेंट राइट हैंसाइड वे एक और चीज़े जिसको आप कहते हैं कारपल कारपल में तीन चीज़े होती है कारपल में अगर मैं बाकी फ्लावर को हटाओं तो मेरे पैन को देखो यहां से लेकर यह यह जो एक गोल चीज़े और गोल चीज़े वापस में इसके सर्ट टिप तक जाता हूं यह इन चीज़ों को क्या कहते हैं बलके एक मिन मेरे प्यारे बच्चों मैं इसको वाश करता हूं ताकि आपको और क्लियर हो जाए और सिर्फ कारपल हम सेपरेट कर सके तो जिस जिस एरिया पर मेरा पेंट जा रहा है इसको देखें यह इस उपर से स्टीग्मा से शुरू होता है और यह सटाइल से होता हुआ नीछे और जो नीचे की पाइप जैसे आपको नगतें और एजड़ारे हैं इसपाइप का नाम है स्टाइलि और यह उपर जो इसकी है इसको हम कहते हैं stigma और औरी प्लस टाइल प्लस स्टिग्मा इन तिनों को combinedly कहते हैं carpearl so my dear student once again pedicel number one sepal number two petals number three stem and number four and carpearl number five I am happy that my dear student you have learnt these five parts of flower क्योंकि आगे जाके इन five parts ने pollination में हिस्सा लेना है और हम दो किसम का pollination पढ़ेंगे लेकिन आप के लिए जरूरी है कि इस से related जो आपके पास questions है कहां पे summer पेक में और उसमें body parts of parts of flowers है उसको आप लोगों ने label करना है so best of luck my dear students अल्ला हाफिज